हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? एक कॉमन मिस्टेक जो मेजर बच्चे क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जामिनेशन में करते हैं, स्पेशली इन इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज। आज मैं इकोनॉमिक्स की बात करूंगा कि क्या कॉमन मिस्टेक आप लोग करते हो, क्यों, कहां पे आपके नंबर कटते हैं, और साथ में आपको सारे के सारे इमेज बेस्ड क्वेश्चन कराऊंगा। अगर आपने सीबीएसई का सैम्पल पर देखा हो तो इस साल लगभग पांच नंबर का, तीन या चार नंबर का एक क्वेश्चन आया है और एक क्वेश्चन है एक नंबर का जो कि इमेज बेस्ड है, जहां पे आपको पर्टिकुलर इमेज दिया गया है और आपको उसके बारे में लिखना है या बताना है वो क्या आ, मतलब मैसेज दे रहा है या वो किस टॉपिक का है, किस किस कंटेक्स्ट में बात कर रहा है, किस प्रॉब्लम को शो कर रहा है या किस सॉल्यूशन की बात कर रहा है। तो मैं आपको बीस क्वेश्चन कराऊंगा नेक्स्ट टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के अंदर, बहुत आसान है और बोर्ड एग्जामिनेशन में इनसे बाहर कुछ नहीं आएगा बिकॉज मैंने एक एक पॉइंट, एक एक इमेज एनसीईआरटी से उठाकर इसके अंदर दिया हुआ है। तो जिनके पास एनसीईआरटी नहीं है चिंता करने की जरूरत नहीं है, इससे सारे के सारे वो चीजें कवर हो जाएंगी। तो मैं किस प्रॉब्लम की बात कर रहा था? प्रॉब्लम यह है, आपने पूरा इकोनॉमिक्स का सिलेबस खत्म कर रखा है, ठीक है, इकोनॉमिक्स के सारे चैप्टर्स याद कर रखे हैं, ठीक है, लेकिन आपको पता है एग्जामिनेशन में लिखने वाले सिर्फ बारह क्वेश्चन आते हैं जिसके आंसर तुम्हें लिखने हैं पूरे पेपर के अंदर, जिसमें से चौदह क्वेश्चन आते हैं, सात मैक्रो सात इंडियन, लेकिन और, और जो बीस क्वेश्चन और टोटल थर्टी फोर रहते हैं, बीस क्वेश्चन एमसीक्यू रहता है। लेकिन इसमें जो सात क्वेश्चन आते हैं मैक्रो में, दो न्यूमेरिकल होते हैं, तो इसके पांच, इसके सात बारह मान के चल रहा हूं। वो सीधे सीधे क्वेश्चन क्लास थोड़े से रहते हैं, थोड़े क्वेश्चन घुमा के रहते हैं, लाइक एक पूरा का पूरा केस बेस्ड क्वेश्चन रहेगा और तुमने उसकी प्रैक्टिस करी नहीं है, इमेज बेस्ड क्वेश्चन रहेगा, तुमने उसकी प्रैक्टिस करी नहीं है, एक कोई इवैल्यूएशन बेस्ड जहां पे आपकी अंडरस्टैंडिंग या फिर आप किसी चीज को सपोर्ट कर रहे हो, डिफेंड कर रहे हो या रिफ्यूट कर रहे हो, ऐसे क्वेश्चन। और आप क्या चाहते हो, सीधे सीधे क्वेश्चन आ जाए, but question CBSE evaluation base दे रहा है जहां पे क्लास आपको सीधा सीधा नहीं पूछा जाएगा कि बस ऑर्गेनिक फार्मिंग इसको एक्सप्लेन करो, नहीं, वो एक केस स्टडी दे देगा, एक पैराग्राफ दे देगा, बोलेगा आपकी राय क्या है, आपको क्या लगता है, आप इसमें प्रकाश डालो, आप समझाओ। तो उसमें प्रॉब्लम आती है। तो मैंने सोचा कि मैं नेक्स्ट दो तीन क्लासेस के अंदर, दो तीन दिन के अंदर ऐसी वीडियोस बना दूं जिसमें क्लास वो सारी प्रॉब्लम का समाधान हो जाए। चैप्टर तो आपको पता है, बस अंडरस्टैंडिंग करा दूंगा ना तो बात बन जाएगी। तो मैं ऐसे क्वेश्चन टैकल करने वाला हूं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और आज की ये आगे की दस से पंद्रह मिनट की क्लास जरूर देखना, और मैं बताऊंगा तुम्हें कैसे क्वेश्चन आते हैं और क्लास कैसे आपको इसके आंसर्स देने हैं, और इमेज बेस्ड क्वेश्चन सारे के सारे यहाँ कवर कर दूंगा जो बोर्ड एग्जामिनेशन आपको बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहला, interpret the given picture on account of current environment challenge. और है बहुत आसान, तो आपने एनवायरमेंट चैलेंज बहुत सारे पढ़ रखे हैं, लेकिन ये किसको डिनोट करता है? डिफॉरेस्टेशन को, ग्लोबल वार्मिंग को, पॉल्यूशन को, किसको क्लास ये डिनोट करता है? तो ये जो चीजें क्लास डिनोट करता है, this is called global warming, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग।
तो आपने हेडिंग डालनी है कि ये जो पिक्चर है ये ग्लोबल वार्मिंग को क्लास डिफाइन करता है, डिनोट करता है, ये बताता है ये ग्लोबल वार्मिंग के बारे में, और फिर आपको ग्लोबल वार्मिंग को एक्सप्लेन करना है। चार नंबर में आया है तो क्लास लगभग पौना पेज यानी कि 75% पेज भरा होना चाहिए, तीन नंबर का है तो एटलीस्ट आधा पेज आपका जरूर भरा होना चाहिए। आपको एग्जाम्पल भी दे सकते हो, ग्लेशियर मेल्टिंग का एग्जाम्पल दे रहे हो क्लास, अगर ग्लेशियर मेल्ट हो गए तो ये सब क्लास डूब जाएगा पानी में, क्लास हम सब सब डूब जाएंगे, कुछ भी नहीं बचेगा, इतना सारा पानी बर्फ के रूप में जमा हुआ है। और ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रहा है, बेटर आंसर लिखने के लिए कुछ गैसेस का एग्जांपल दे सकते हो कि इन गैसेस की वजह से हो रहा है, कार्बन की वजह से हो रहा है, तो ये चीजें आप लिखोगे ना तो आपके आंसर में चार चांद लग जाएंगे। सीधा सीधा क्वेश्चन नहीं पूछता है, थोड़ा सा घुमा के पूछ लिया, और मैं डैम श्योर हूं कुछ ना कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिसमें गलती कर बैठेंगे, सीधा बोलता तो सभी सही कर देते, कुछ ना कुछ ग्लोबल वार्मिंग के बारे में लिख देते, लेकिन अगर ऐसे पूछेगा तो अब मैं बच्चों को बता के आया हूं बेटा ग्लोबल वार्मिंग इंपॉर्टेंट है, मैंने इंपॉर्टेंट लिखवाया है तुम्हें कि ग्लोबल वार्मिंग इज इंपॉर्टेंट। बच्चे बोलेगा सर आपने ग्लोबल वार्मिंग बताया था इंपॉर्टेंट, लेकिन आया नहीं, आया तो ऐसे क्वेश्चन। तो मैंने तुम्हें सीधे सीधे क्वेश्चन तो दे दिए थर्टी क्वेश्चन, बस थर्टी क्वेश्चन। आई होप आप काम कर रहे हो, मुझे कमेंट में बताना कितने क्वेश्चन लिख लिए, कितने क्वेश्चन याद कर लिए। और इस तरीके से मैं तुम्हें दो तीन वीडियो बना के पूरा का पूरा समझा दूंगा कैसे घुमा के क्वेश्चंस आते हैं, इवन बीएसटी के अंदर भी केस स्टडी भी कराऊंगा, so don't worry about it. ये हो गया पहला क्वेश्चन। दूसरा, which exception of GDP are shown in this image. अब देखो क्लास, ये एक्सेप्शन टू जीडीपी है, आपको पता है जीडीपी एज अ वेलफेयर के लिमिटेशन है, BCD, barter system exchange, composition of GDP, distribution of GDP और एक्सटर्नलिटीज। तो बीसीडी ये चार पॉइंट है, इनमें से कौन सा है तो मैं आपको दिखाता हूं, जो ढंग से देखना, एनसीईआरटी का ही उठाया हुआ है। ये देखो कुछ लोग नीचे खड़े हैं, ये लोग गरीब हैं, और कुछ लोग अमीर हैं। जीडीपी उड़ रहा है, अमीरों का फायदा हो रहा है, गरीब तो आज भी नीचे खड़े हैं बेचारे देख रहे हैं, घर गाड़ी सब अमीरों को मिल रहा है, गरीबों को कुछ नहीं। तो ये क्या है क्लास यहाँ पे, ये है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जीडीपी, यानी जो जीडीपी का ज्यादातर हिस्सा है वो कुछ ही लोग ले जा रहे हैं, बाकी लोग नीचे हैं। और मुझे पक्का पता था कई लोगों को दिक्कत आई होगी इसके अंदर, सर क्या है ये समझ नहीं आ रहा। तो ये है क्लास आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जीडीपी। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, आप देखना ये क्या पॉसिबिलिटी है इसके आंसर्स की, और पक्का बना लोगे। और टेंशन है ही नहीं, मैं तुम्हें बीस क्वेश्चन दे रहा हूं, इससे बाहर ही नहीं आएगा, तो चिंता किस बात की है। ये बीस क्वेश्चन अच्छे से कर लो, इसकी पीडीएफ भी मैं आपको दे दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट है interpret the picture on the account of current environment challenge. ये भी क्लास वैसा ही है, जो करंट एनवायरनमेंट चैलेंज है उसके बारे में क्लास आपको बताना है, ठीक है। जो करंट एनवायरनमेंट चैलेंज है उसके बारे में बताना है। तो बताओ क्लास ये क्या है, तो आपको दिख रहा है क्लास जंगल को काटा गया, डिफॉरेस्टेशन, और इसको आपने एक्सप्लेन करना है, ठीक है। थोड़ा सा आसान हो गया, बट हाँ क्वेश्चन था तो मैंने दे दिया। Which type of non farm area of employment is shown here, ये इस साल के सैंपल पर क्वेश्चन है, मधुमक्खी का छत्ता है, ठीक है, हनी बी हो गया, फ्रूट और वेजिटेबल्स हो गया, ये सारी चीजें हॉर्टिकल्चर के अंदर आता है। कौन से रेवोल्यूशन के अंदर? White revolution, yellow revolution, golden revolution, green revolution, चार ऑप्शन दिया है, कौन से रेवोल्यूशन के अंदर आता है कमेंट में सारे बच्चे बताएंगे। और इसका सही आंसर क्या है क्लास आपका?
हॉर्टिकल्चर, ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री मत पाल डाल देना इसको, पशुपालन नहीं है क्लास। ये हॉर्टी हनी बी और फ्रूट्स और वेजिटेबल, ये सब गोल्डन रेवोल्यूशन का पार्ट है, और गोल्डन रेवोल्यूशन की चीजें किसके अंदर आती हैं? हॉर्टिकल्चर के अंदर, तो ये उसका ग्रुप है, ठीक है। नेक्स्ट आइडेंटिफाई, मैंने एमसीक्यू भी रखे हैं कुछ क्वेश्चन, क्योंकि आपको पता है एक एक नंबर के एमसीक्यूज आते हैं और तीन से चार नंबर का ऐसा डिटेल क्वेश्चन आता है। Identify the movement illustrated in the our picture, explain the movement along focusing on the aim. तो ये कौन सा मूवमेंट है क्लास, मुझे बताओ कौन सा मूवमेंट है? सुंदरलाल बहुगुणा ने क्लास स्टार्ट किया था क्लास, अलकनंदा वैली, आपको याद है, मैंने पढ़ा रखा है क्लास। कौन सा है क्लास? चिपको मूवमेंट, चिपको आंदोलन। ऐसे ही कर्नाटका में एक मूवमेंट छिड़ा था, this is called Appiko movement, ठीक है। इंटरप्रेट द गिवन, और उसे एक्सप्लेन भी करना है आपको, पहले पहचान लेना है एक नंबर, एक्सप्लेन करना है दो या तीन नंबर, ठीक है, इस तरीके से। Interpret the given picture on the account of education to farmers and its impact on their productivity. With equal size of land, how it is that yield, how uh, is it that his yield is more than mine? कैसे से जमीन तो इसके मेरे पास भी सेम है भैया, ये ज्यादा कैसे उगा रहा है? तो किसकी वजह से क्लास उगा रहा है? ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से। आपको बताना है कि ये क्या-क्या चीजें यूज कर रहा है। देखो इसके पास ट्रैक्टर है, दिख रहा है आपको, पहचानो कैसे? ट्रैक्टर है तो इसलिए मशीनरीज का यूज कर रहा है। आप बाद में पहले मशीनरीज को हाईलाइट करोगे, फिर बाद में इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, ये सारी चीजें, केमिकल फर्टिलाइजर, इनका बताओगे। तो ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से। और आपने क्लास बताना है, इसको एक्सप्लेन कर अपनी ओन लैंग्वेज में। अब इसका कोई स्टैंडर्ड आंसर किसी टीचर ने नहीं लिखवा रखा होगा। दस लाख बच्चे पेपर देने जाते हैं, सबके व्यूज अलग-अलग है, सबको अलग-अलग टीचर ने पढ़ा रखा है ज्यादातर बच्चों को। तो आपको आंसर अगर कोई टीचर कहता है बुक से देख के लिखना, छाप के लिखना, तो बोलना सर जी नहीं हो पाएगा, आप भी नहीं लिख पाओगे। कोई टीचर भी बुक से छाप के नहीं लिख पाएगा, इतना कोई शार्प नहीं है भैया। हमें रटना नहीं, समझना है कि क्या है और अपने हिसाब से आंसर लिखना है। कंटेक्स्ट वही आना चाहिए, बात का सारांश वही होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया आपका seventh. Identify the situation depicted in the given image. कौन सी सिचुएशन है? देखो इनफॉर्मल सेक्टर में लोग जो है धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। This is simply called informalisation. क्या बोलते हैं क्लास? इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स, जहां पे लोग फॉर्मल सेक्टर से उठ के इनफॉर्मल सेक्टर में आ रहे हैं। सीधे सीधे क्वेश्चन कहता है एक्सप्लेन इनफॉर्मलाइजेशन। आप पढ़ो मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर मैंने एक क्वेश्चन भी दिया, फॉर्मलाइजेशन और informalisation, casualisation and informalisation, casualisation of force, workforce मैंने दे रखा है, कैजुअलाइजेशन और इनफॉर्मलाइजेशन। तो ये इनफॉर्मलाइजेशन है, फॉर्मल सेक्टर जहां दस से ज्यादा लोग काम करते हैं, सरकारी कंपनी दस से कम लोग काम करते हैं, तो वो आ, आपका हो गया इनफॉर्मल, वो धीरे धीरे लोग शिफ्ट होते चले जा रहे हैं, यहाँ जॉब ही नहीं है, लोग यहाँ शिफ्ट हो रहे हैं, इसको बोलते हैं क्लास इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स। और आपने इसको एक्सप्लेन करना है, उसका इंपैक्ट क्या होगा। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये तो मतलब आपको देखते ही समझ आ गया होगा व्हाट द कॉन्सेप्ट. तो ये कौन सा कॉन्सेप्ट है? डीमोनेटाइजेशन। और उसकी क्लास आपको एम लिखने हैं। तो डीमोनेटाइजेशन कौन कौन से एम है, कमेंट सेक्शन में तीन चार छोटे छोटे एम है लिख के दिखाना। करप्शन हटाना उनमें से एक है, बाकी दो आप बता दो कोई भी एनी टू। इसको बोलते हैं डीमोनेटाइजेशन। ये तो खैर सिंपल था। These image show the direct route. ये तो क्लास देखो, इंडिया से क्लास लंदन जा रहा है डायरेक्ट रूट, ये स्विस कनाल है, कब बन के तैयार हुआ था ये मुझे कमेंट सेक्शन में आपसे पूछना है, ठीक है। कब बन के तैयार था, इजिप्ट की सरकार ने इसको बनाया था। इसके क्लास इंडिया जो है वो काफी ज्यादा एक्सपोर्ट करने लगा, इंपोर्ट करने लगा। तो ये इंडिया और किसके बीच में क्लास, ब्रिटेन, ठीक है, इंडिया और ब्रिटेन के बीच में एक क्लास रूट बन गया, शॉर्ट रूट बन गया। How human capital formation cause innovation invention, तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बस इमेज डाल दिया है एक कि कैसे ह्यूमन कैपिटल, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ह्यूमन, ये सीधा सीधा क्वेश्चन है आपका, ये कोई इमेज बेस नहीं है, बस एक इमेज डाल दिया है कैसे इन्वेंशन इनोवेशन दिख रहा है। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, आपके अंदर टैलेंट आएगा, स्किल्स आएगा, तो कैसे इन्वेंशन होंगे, इनोवेशन होंगे, ये उसकी बात कर रहा है। आई होप आप इसको समझ गए। Interpret the given picture on the account of current environment challenge. तो देखो क्लास, ये क्लास ये पोलर बियर है और देख रहे हो आप यहाँ पे बर्फ पिघलता चला जा रहा है, बेचारे रहेंगे कहाँ पे, बर्फ में ही रहते हैं ये लोग, ठीक है, रह नहीं पाएंगे, इनकी प्रजाति खत्म हो जाएगी, विलुप्त हो जाएगी प्रजाति, ठीक है। तो ये जो चैलेंजेस है ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हो रहा है, ठीक है। अगर कभी आपको ऐसा लगा दो चीज़ें सर आ रही हैं कहीं ना कहीं, तो आप दूसरे पॉइंट को टच करके लिख देना कि इससे कोई प्रजाति विलुप्त, विलुप्त भी हो सकती है, बायोडाइवर्सिटी भी लॉस हो सकता है इससे, ताकि कहीं भी अगर टीचर के मन में आया ठीक हाँ ये भी हो सकता है, तो वो दोनों बातें लिख रहा है, ग्लोबल वार्मिंग और बायोडाइवर्सिटी लॉस, इनके बारे में लिख देना आप। ग्लोबल वार्मिंग होगी तो प्रजाति विलुप्त हो ही जाएगी, but main point global warming का ही है। Identify the concept depicted in the given below. तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, कौन सा कॉन्सेप्ट है क्लास? ये लोग बेसिकली IT sector में काम कर रहे हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं क्लास, आउटसोर्सिंग। आप इसको कवर कर सकते हो किसके अंदर, आउटसोर्सिंग। और कुछ डिटेल में बोलेगा तो आप उसको एक्सप्लेन भी करोगे, okay. Interpret the given picture in the account of strategies opted for sustainable development. कौन कौन सी स्ट्रैटेजीज है? विंड मिल है, ठीक है, सबसे पहला विंड मिल है और दूसरा सोलर पैनल। तो ये क्लियर है क्लास, विंड मिल और सोलर पैनल। कईयों को पता भी नहीं होता क्या क्या चीज है, क्या नहीं पता होता कईयों को। आपको लग रहा है सर हमें तो पता है, किसे नहीं पता होगा, आपको पता है इसलिए आपको आसान लग रहा है, लेकिन गलतियां करते हैं लोग इसमें। तो क्वेश्चन सीधी सीधी क्वेश्चन है, थोड़ा घुमा के पूछ सकता है, और एक इमेज बेस्ड क्वेश्चन कम से कम आएगा एक नंबर में और तीन से चार नंबर में, तो चार से पांच नंबर तुम्हारे पक्का कवर होंगे आज की इस वीडियो से। Which type of nature of employment shown here, कौन सा नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे शोन कर रहा है क्लास, मुझे बताओ। नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट बताओ कौन सा शो हो रहा है यहाँ पे, बताओ क्लास, कौन सा नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट आपको दिख रहा है? डिफरेंट नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट है, तो कौन सा नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट की यहाँ पे बात चल रही है? Which type of nature of employment is shown here, तो कौन सा नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट दिख रहा है क्लास? ये लोग ब्रिक्स मेकिंग काम कर रहे हैं, तो जो ब्रिक्स मेकिंग का काम करते हैं they are called casual, non worker तो है नहीं, काम कर रहे हैं तो वर्कर है, कोई चोरी थोड़ी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन कैसे वर्कर हैं क्लास? कैजुअल वर्कर्स, ठीक है, परमानेंट नहीं है, ये कैजुअल वर्कर है क्योंकि आज काम है कल काम नहीं है, they are called casual workers. On the basis of the given image explain the objective of government budget. तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है? मीरा, एम ई आर अगर आपको याद हो तो ये क्या है class? Redistribution of income and wealth, यानी कि अमीर गरीब के बीच का जो फासला है, reduce inequalities of income and wealth, वो है अमीर और अमीर होते चला जाए, गरीब और गरीब होते चला जा रहा है, उसके बीच का फासला, यही था ना आपको अगर याद हो। अगर जिसको बजट के चार ऑब्जेक्टिव नहीं पता वो कैसे करेगा, ठीक है, कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। तो ये हो गया redistribution of income and wealth.
18, which element of diversification shown in the given image? तो कौन सा डाइवर्सिफिकेशन है क्लास? फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स है, ये हॉर्टिकल्चर, फ्लावर है, फ्रूट्स है, वेजिटेबल है, तो ये किसके अंदर आता है? हॉर्टिकल्चर। आपको हॉर्टिकल्चर एक्सप्लेन करना है। तो मैं कहना चाह रहा हूं कि कैसे क्वेश्चन घुमा के पूछा जा रहा है आपको शार्प करने के लिए, सीधा सीधा रट्टाफिकेशन बंद, इस तरीके से इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। The two images shows on the initiative taken by Mao Zedong. Mao Zedong ने जीएलएफ और कैंपेन चलाया था, है ना, जीएलएफ कैंपेन चलाया था, कल्चरल रेवोल्यूशन चलाया था। तो देखो ये है क्लास, ये जो है इसको बोलते हैं कलेक्टिव फार्मिंग करना, घर पे स्टील के कारखाने लगा रखे हैं, इसको बोलते हैं GLF, great leap forward campaign, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन है क्लास, यहाँ पे कौन सा सोर्सेस ऑफ क्रेडिट की बात चल रही है? तो this is informal source of credit, मतलब कि इसको सेल्फ हेल्प ग्रुप बोलते हैं, ठीक है। आपको उसे एक्सप्लेन करना है। सेल्फ हेल्प ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। क्रेडिट सेट चैप्टर नंबर 6 में तो ये हो गया सेल्फ हेल्प। सेविंग्स को थ्रिफ्ट करते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, सेविंग्स को प्रमोट करने की बात करते हैं। That's it. तो इस तरीके से देखो क्लास मैंने 20 क्वेश्चन कराए, इससे बाहर एग्जामिनेशन में नहीं आएगा, सारे एक सारे इमेज इसके अंदर कवर कर लिए। I hope आपको मजा आएगा, अ, मजा आया होगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना, चैनल को शेयर करना, अ, अपने दोस्तों में, और भी जो भी दिक्कत है मुझे कमेंट बताओ। डे नाइट आपके लिए काम कर रहा हूँ, और इस तरीके से क्लास सपोर्ट करोगे तो मैं और मेहनत करूंगा आपके लिए और अच्छा रिजल्ट आएगा हमारा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।